जैए सिवशंबो भक्तू आपका एक बार फिर से हमारी यूटूब चैनल अगोरी बाबा के अगोर शक्ती मंतरों टोटके के अंदर आपका स्वागत है अगर आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो कर ले और साथी साथ बेल लाइकन को ज जिससे हम अपने नहीं वीडियो की नोटफिक्स एंगो सबसे पहले प्राप्त करा सके हैं भक्तू चलिए भक्तू आज हम जानते हैं इस्तरी को वश्मे करने के तोटके के बारे में आज हम आपके लिए कैसा पाऊरफूल टोटका लाएं हैं जिससे तोटके के मदद से कुछ इस परकार हैं यदि भक्तु आप किसी इस्त्री को अपने वश्मे करना चाहते हो और उससे अपना मंचाया काम करवाना चाहते हो तो सबसे पहले आप उसे इस्त्री की पेर की मिट्टी लाएं और उसके बाद में आपको एक सफेद कागज लेना हैं सफेद कागज पे लाल पेन से उस softly का नाम लिखें जिसे आपको वश्मे करना है और आप साथ में करू करू वश्मे नमय स्वाहा यह मंतर साथ में लिख दें फिर आपको जो पेर की मिटी आपने लेके आई थी वह पेर की मिटी उस सफेद कागश के अंदर रख दे फिर आपको उसे फोल्ड कर देना है और अपने मुठी में दाइने हाथ की मुठी में बंद कर लेना है जो आपने मंतर लिखा था उसी मंतर का 11 बर मंतर का जाब करे और उस इस्तरी का अपने 108 बार उस इस्तरी का नाम बोली और आप अपने वश्च में हो जाए ऐसे 7 बार बोली सिर्फ आपको इतना सा यह काम करना है यह काम करने के बाद में वह जो सफेद कागज में जो आपने मिट्टी डाली थी उसे सफेद कागज को आप उसे इस्त्री के घर के सामने रखके आ जाईए सिर्फ आपको इतना सा यह काम करना है यही काम करने से वह इस्त्री आपके वश में हो जाएगी और आपकी इच्छा किनों सार आपका कारिये करने लगीगी और आप जैसा कहोगे वैसा वहे इस तरी काम करेगी और आपका यह टोटका जो है सिद्ध हो जाएगा और आप जैसा आप बोलोगे वैसा आपका यह काम बन जाएगा और आपका यह है टोटका सिदे हो जाएगा वैसे तो भक्तों हमने आपको इसी वीडियो के मात्यम से सारी जानकारी दे दी है टोटके की विदी हमने बता दिया है टोटके का मंतर हमने बता दिया है टोटका किस परकार करना है हमने आपको इसी वीडियो के अंदर बता दिया है अगर आप किसी करण आप से यह टोटका नहीं हो पा रहा है तो आप हमारे अगुरी बाबजी से संप्रक करके अपने समिशों का समादन घर बेटी करा सकते हो हमारे बाबजी के नंबर है 946056432 यह हमारे बाबजी के नंबर है इन नंबर पे आप कॉल करके अपने समिशों का समादन घर बेटी करा सकते हो इसी के साथी वक्तु जैई शिप्शंबू हर हर महादी